भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेली जा रही तीन मैचों की टी Series के तीसरे और आखिरी टी में भारतीय टीम की तरफ़ से एक बार फिर विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत ने ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करते हुए अंतर्राष्ट्रीय टी क्रिकेट में विश्व रिकॉर्ड बना दिया है। जी हाँ, आपको बता दें कि तीसरे टी में टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम की तरफ़ से पारी की शुरुआत करने आए ऋषभ पंत और ईशान किशन मैदान पर आते ही न्यूजीलैंड के गेंदबाजों पर टूट पड़े। न्यूजीलैंड की तरफ़ से पारी का दूसरा ओवर कराने आए टीम सऊदी की गेंद पर चार शानदार छक्के लगाकर ऋषभ पंत ने न्यूजीलैंड के खेमे में कोहराम मचा दिया। जी हाँ, ऋषभ पंत जिस धुआंधार अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे, उसे देखने के बाद एक समय ऐसा लग रहा था कि अंतर्राष्ट्रीय टी क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने का विश्व रिकॉर्ड बना सकते हैं। पावर प्ले यानी शुरुआती छह ओवर में ऋषभ पंत और ईशान किशन ने ताबड़तोड़ तूफानी बल्लेबाजी करते हुए भारतीय टीम का स्कोर बिना विकेट गंवाए छह ओवर में 75 रन तक पहुँचा दिए। हालाँकि इसके बाद सातवें ओवर की तीसरी गेंद पर छक्का लगाने की कोशिश में ईशान किशन कैच आउट हो गए, लेकिन दूसरे छोर पर ऋषभ पंत ने डट कर न्यूजीलैंड के गेंदबाजों का सामना किया। एक के बाद एक ऋषभ पंत के चौके और छक्के देखने के बाद न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन भी हैरान रह गए। खास तौर पर टी क्रिकेट में ऋषभ पंत जिस तरह की आक्रामक बल्लेबाजी कर रहे हैं, उसे देखते हुए उन्हें भारत ही नहीं विश्व का सबसे बेहतरीन बल्लेबाज कहा जाए तो गलत नहीं होगा। आपको बता दें कि पारी की शुरुआत करने आए ऋषभ पंत मात्र 70 गेंद पर एक सौ पंचानवे रनों की तूफानी पारी खेलकर आखिर तक नाबाद रहे। हालाँकि ये सब हुआ अनऑफिशियल अभ्यास मैच में। दरअसल तीसरे टी मैच से ठीक पहले इंट्रा स्क्वाड अभ्यास मैच खेला गया, जिसमें दोनों टीमों के प्लेयर्स खेल रहे थे। कई क्रिकेट फैंस इसे तीसरा टी मैच भी मान रहे हैं। जी हां, भारतीय टीम के फैंस यह मान रहे हैं कि सीरीज के तीसरे मैच में ऋषभ पंत इसी अंदाज में बल्लेबाजी कर सकते हैं।